एक नाम दिया सेखक अब्दुल्ला का दूसरा नाम दिया जवालाल नेरुका तो वह हम मिनिस्टर ते क्यों नहीं दिया बैई už अब सुनिए दीकनी जाहिए अब सुनिए सुनना पड़ेगा ऐसे नहीं चलेगा हमने सुना है धारी से चुना है पकरवल भाईयों को दिया जाए हमें कोई आपत गुर्जरों को जो फाइदा मिला है उसमें कोई बडलाव नहीं होगा ट्राइबल के सारे फाइदे, एजुकेशन में और बाकी सारे नौकरियों के रिजर्वेशन में, जितने भी फाइदे गुर्जर भाईयों को मिल रहे हैं, पहाडियों को जो भी मिलेगा, वो उसके अलावे मिलेगा, एक भी नौकरी ना खतम होगी, ना एक भी सिख्षा की सी खतम होगी, पूरा का पूरा अधिकार आपका भी रहेगा, उनका भी मानेवार, एक बहुत बड़ी चर्चा चली, कि जवालाल नहरू जी का कस्मीर के लिए कंडक और इस पर हमारा नजरिया थुड़ा तंग है, यहां तक तंग नजरिया का सवाल है साब, देश की एक भी इंच जमिन का सवाल है, हमारा नजरिया तंग रहेगा, हम दिल बड़ा नहीं कर सकते हैं। भी जाती है, तो इसके लिए भारतिय जन्ता पार्टी का हर कारे करता, सर्वोचता से संगर्स करेगा, लड़ाई करेगा और लड़ेगा, हमें कोई इसमें सर्म की मानेवर में कुछ बाते कहना चाहते हैं, बहुत कुछ कहा है, अभी कहा गया, नहरू के कारण कास्मीर यहा और कस्मीर होता ही, इस तरह से का, मैं आज कहना चालता हूँ, कि जो आजादी के बाद भारत की रचना को जानते हैं, उनको मालूम होगा, हिद्राबाद में इससे भी बड़ा प्रोब्लेम हुआ था, क्या जवालाल जी गए थे क्या? तो यहां गवर्मेंट नहीं, यहां नहरू, क्या कर रहे हो, खड़के जी अभी भी वापस आओ, एक मिनिट, एक मिनिट रेकोर्ड पर है, रेकोर्ड पर है, कस्मीर में दीगवीजे जी ने, सर्दार पटेल का नाम नहीं लिया, एक नाम दिया, सेख अब्दुला का, दूसरा नाम दिया, जवालाल नहरू का, तो वो होम मिनिस्टर ते क्यों नहीं दिया भई, अब सुनिये दीखनी जाएजी, अब सुनिये, सुनना पड़ेगा, ऐसे नहीं चलेगा, हमने सुना है, धारिये से सुना है, मान्यवर, मान्यवर, जुनागाड में, क्या जवालाल नहरू गएथे, हैदराबाद में जवालाल नहरू गएथे, लक्सदीप में जवाला नहरू गए थे जोदपूर में जवाला नहरू गए थे जवाला नहरू एक ही जगे काम देखते थे जमू कस्मिर में जिसको आधा छोड़ कर आगे है एक ही जगे देखते है मानेवर दूसरा विलाई लेट क्यों हुआ सारे लोग जानते हैं साब इतियास को एक हजार फूट नीचे दफन कर दो वो ऐसा बीज है जो वटवरूक्स बनकर सचाई बाहार आ जाती है सब जानते हैं कि हमारा विलाई इसलिए लेट हुआ कि महराजाब पर किसी एक व्यक्ती को किसी एक व्यक्ती को विशेष्थान देने का आगरः था सेख अब्दुला को विशेष्थान देने का आगरः था इसके कारण विलाई लेट हुआ और पाकिस्तान को आकरमन करने का मौका वा मैं आज ये पूछना चाहता हूं कि इतने सारे कठी इन राज्यों का विले हो गया कहीं पर 370 क्यूं नहीं है क्यूं नहीं है ना जोद्पूर में है ना जुनागड में ना हिद्राबाद में ना लक्सोदिप में क्यूं 370 नहीं है कि सम्वेदिन सिल रदय के कारण 370 है मानेवर कंडीशन किसने रखे किसने सिकार के इतियास जवाब मागता है देश की जनता जवाब मागती है जवाब देना पड़ेगा भाग नहीं सकते इतियास सी कोई मानेवर सेना भेजने में देरी क्यों हुई और यह कहते हैं कि इसके बाद भी देरी हुई है मैं साब एक रेफ्रेंस सेम मानेकसा का देना चाहता हूँ फिल मार्सर सेम मानेकसा तब डाइरेक्टर अप मिलिटरी ओप्रेसंस थे उन्होंने एक जगह पे कहा है कि कबिलाई हमरावरे अक्रमक और लूट मचा रहे थे तब चर्चा में ही व्यस्त थे मैं व्यक्ति का नाम देना नहीं चाहता वरना खड़े हो जाएंगे तब एक मीटिंग में सेम मानेकसा मौझूद थे सरदार पटेल जी ने एक नहरू जी को कहा जवाहर आप कास्मी चाहते हो या नहीं चाहते हो देरी क्यूं हो रही है तब जाकर सेना भेदने का निरने हुआ है जवाब देना पड़ेगा अगर असमय सीजफार नहीं होता सीजफार असमय नहीं होता तो आज पाक उक्क्वपाई कस्मी नहीं होता अब पत्रों का जीकर करें किसी अंग्रेज सेनापती ने देखा मैं जरू देखूंगा इसको अगर लिखा है तो देखना चाहिए परन्तु अब सर कुछ भी कहे देश का प्रधान मंतरी का देश की जमिन के लिए हाँ करता हूँ बैठिये मुझे मालूम था साब एक खड़े हो जाएं इसलिए मैं लेकर आए मैं कोट अंकोट परता हूँ इनाइटेड नेशन के अनुववों के बाद मैं इस निसकर्स पर पहुँचा हूँ की वहाँ से कुछ संतोस जनक नतीजों की उम्मीद नहीं की जा सकती मुझे सीजपायर करना अच्छा फैसला लगा लेकिन इस मसले को ठीक से हम नहीं निपट पाए नहीं परक पाए हम सीजपायर पर और विचार करके बाद में नेने करना चाहिए था हलांकि ये सब भूतकाल की गलतिया है ये जो कोट है किसी और का नहीं है जवालाल नहरू का है अब उनको तो मानोगे या नहीं मानोगे कि उन्होंने गलती की है सिकार करी है और साब एक मिट स्वर्ज भी बता देता हूं नहरू मेमोरियल मुज्यमेंट लैबरेली जवाला नहरू कनेक्शन JNSZ 143 पार्ट वन और उस वक जब ए अरे भाई स्वर्जम नहरू कह रहे है मेरी गलती दे क्यों इतना पकड कर रखाए पूंच मानेवर और चलो सहिंगत राष्टर में जाना भी था तो अनुच्छे 51 में क्यों ले गए जहां भारत के अधिकार सिमीत होते थे अनुच्छे 35 में जाते तो भी हमें कोई दिक्कत नहीं होती ये भी एक बहुत बड़ा गलत फैसला था और मैं बताता हूं मानेवरे कहते हैं कि धारा 370 निरस्त कर दी अगर कल को ये 40 साल के बाद जोर से बोले मनोज जाजी 40 साल के बाद क्योंकि ये मानते हैं कि 40 साल के बाद मैं नहीं हूंगा मैं तो 60 का हो गया मेरा 40 साल का हो इनहीं सकता वो कहते हैं 40 साल के बाद इतियास पूछेगा तो कौन रिस्पॉन मैं बताता हूं दो सदी तक अगर धारा 370 का फैसला गलत है तो मेरी सरकार का है मेरा फैसला धान मंत्री नरेंद्र मोदी जी ने फैसला लिया है ना मोदी जी इस फैसलेक से भाग सकते हैं ना हमारी कैबिनेट भाग सकते हैं और ना हमारा पार्टी भाग सकता है रिस्पॉन्फिलिटी ओन करनी पड़ती है जब इमेज बिल्डिंग के लिए बड़े-बड़े फैसले लेते हैं सम्वेदन सील दिमाग से फैसले लेते हैं तब इसको ओन भी करना पड़ता है और देश को जवाब भी देना पड़ता है इस तरह से नहीं चलता है इतियास और इतियास मेरी बात आज भी मान कर चलिए दिख्वी जैसी इतियास किसी को नहीं बक्स है किसी को नहीं बक्स है मान आज जो बील लेकर में आज़ाएं